हेलो फ्रेंड, आज की वीडियो हमारी equilibrium के बारे में। बेसिकली equilibrium होता क्या है, जिसको hindi में साम्य अवस्था भी बोलते हैं, ये कंडीशन आती कब है इसके बारे में पूरा समझेंगे। और यहाँ पर हमें कुछ एग्जाम्पल्स भी है, जैसे कि एक बॉल है हमारी जो कि अलग-अलग जगह पर रखी हुई है, तो उसके साथ क्या होती है, तो उसके साथ कौन सी equilibrium कंडीशन आती है, तो इसके बारे में भी समझेंगे। तो द physics लैब में आपका स्वागत है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपको किसी भी टॉपिक में कंफ्यूजन लगता है, और मुझे लगता है कि अगर वो जनरल टॉपिक है जिस पर लोगों को अक्सर कंफ्यूजन होता है, तो उस पर मैं ट्राई करूंगा कि उस पर एक वीडियो लाई जाए ताकि आपके कंफ्यूजन को दूर किया जा सके। तो आप कमेंट बॉक्स में कोई भी वीडियो सजेस्ट कर सकते हैं उस पर, और अपना फीडबैक भी जरूर शेयर करें। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। तो देखो, equilibrium को समझने से पहले हमें समझना पड़ेगा कि equilibrium की कंडीशन आती कब है। तो जब कोई एक बॉडी होती है उस पर टोटल लगने वाले फोर्स अगर हमारे जीरो हो जाते हैं और टोटल लगने वाला टॉर्क जीरो हो जाता है। टॉर्क का मतलब होता है बल आघूर्ण और फोर्स का मतलब होता है बल, ये दोनों जीरो हो जाते हैं तो उस कंडीशन में हमारा क्या लगता है, equilibrium की कंडीशन आती है। तो इसको समझ लेते हैं एक बार। फोर्स तो यहाँ पर सिंपल है, फोर्स हमें पता है क्या होता है। फोर्स क्या होता है, जैसे कि इस ब्लॉक पर मैं सभी तरफ से कुछ फोर्स लगा देता हूँ, ऊपर से भी, यहाँ से भी, वहाँ से भी, और इन सभी को ये फोर्स क्या करता है, बिल्कुल जीरो हो जाता है। नेट फोर्स अगर जीरो हो जाता है तो ये सिग्मा एफ इक्वल टू मैं जीरो लिख रहा हूँ, इसका मतलब है कि नेट फोर्स जो परिणामी बल है यहाँ पर वो जीरो आ रहा है। टॉर्क क्या होता है, तो टॉर्क के लिए बेसिकली क्या है कि हम फोर्स एक होता है उसको ट्रांसफर करते हैं इस तरफ। तो देखो, अगर मैं यहाँ से फोर्स लगाता है, ये वाली फोर्स लगा रही है यहाँ से, तो ये वाला क्या करता है कि ये वाला पॉइंट होता है, तो ये क्या करता है, ये वाला फोर्स इस पॉइंट पर लग रहा है, एक तरह से इस पॉइंट को घुमा रहा है, तो ये एक तरह का टॉर्क है। और अगर ये टॉर्क भी हमारा जीरो हो जाता है तो उस कंडीशन में अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है तो उस कंडीशन में हमारे equilibrium की कंडीशन आती है। तीन टाइप की equilibrium अब हम पढ़ने वाले हैं। तो पहला equilibrium है यहाँ पर stable equilibrium, जिसको हम बोलते हैं स्थायी samyvastha. इसमें क्या होगा, जैसे कि मान लो कि कपबोर्ड, कपबोर्ड है यहाँ पर, और मैंने क्या किया कि इसका जो दरमियान के अंदर है यहाँ पर जो सेंटर ऑफ मास है, इससे थोड़ा सा ऊपर ही मैंने यहाँ पर कील लगा दिया इसको और दीवार पर लगा दिया है। उसके बाद अगर मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ पर एक मक्खी भी अगर इसको छूती है तो देखो ऐसे ऐसे करके ये फिर थोड़ी देर बाद, कुछ समय बाद stable हो जाएगा। इसका मतलब है कितनी बार भी अगर मच्छी, मक्खी इसको छुए या फिर कितनी बार भी इसको टच करती है, हम कोई फोर्स लगाते हैं और इसको छोड़ देते हैं, फोर्स को जीरो कर देते हैं उस समय, तो ये वापस अपनी ही कंडीशन में आ जाएगा। ऐसा ही इस बॉल के साथ भी होता है कि अगर ये, अगर इस बॉल को टच करती है तो क्या होगा, तो बॉल को टच करती है तो उस समय क्या होगा कि ये बॉल देखो फिर से यहाँ पर अपनी samyvastha में आ जाती है, तो इसको बोलते हैं stable equilibrium. अब netural equilibrium क्या होता है, जैसे कि हमने क्या कर दिया, इसके सेंटर ऑफ मास पर ही इसे किल कर रखा है, यहाँ पर लगा रखा है दीवार में इस बोर्ड को। अब क्या करता हूँ मैं, इसको टच करते हैं, तो इसको टच करने के बाद क्या होता है कि यहाँ पर टच करने पर ये क्या करेगी, जहाँ पर छोड़ा हुआ है, जहाँ तक मैंने टच किया था वहां पर रुक जाएगा। फिर से टच करते हैं और फिर से टच करने पर क्या होगा, फिर से यहाँ पर टच करने के बाद ये रुक जाएगा। ठीक है, तो देखो यहाँ पर फिर से टच किया और यहाँ पर वापस ये रुक गया है। अगर ये बॉल होती तो बॉल के साथ क्या होता है, बॉल को टच करती ये, और ये देखो यहाँ पर क्या होता कि बॉल को टच करने के बाद जितनी दूर तक टच किया है इसे वहीं पर यह रुक जाएगा।
तो इसका basic मतलब है कि stable में क्या होता है कि जहाँ पर ये पहले था वहीं पर रुक जाता था, लेकिन netural में क्या होता है, netural में जहाँ पर छोड़ा है वहीं पर रुक जाता है। अब अस्थायी जिसको unstable equilibrium बोलते हैं उसमें क्या होता है, तो इसमें क्या करते हैं कि हम सेंटर ऑफ मास से थोड़ा सा नीचे यहाँ पर कील कर रखा है मैंने, यहाँ पर दीवार पर लगा रखा है। उसके बाद क्या होगा कि जैसे ही मक्खी इसको टच करती है तो देखो पहले जो कंडीशन थी अब दोबारा से उस कंडीशन में जा ही नहीं सकती, उस स्टेट में दोबारा से जा ही नहीं सकती। बॉल को भी देख लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर बॉल को अगर ढकेला गया किसी ऊंचाई से तो वो नीचे चला जाएगा, उसके बाद वो कंडीशन लाना पॉसिबल नहीं है। तो ये हमारी unstable equilibrium की कंडीशन आ गई है। और ये कब होती है, जब हमारा फोर्स और टॉर्क बिल्कुल जीरो होते हैं इन बॉडी पर लगने वाले, ठीक है। तो बहुत ही basic टॉपिक है और बहुत ही इजी वे में इसको समझा जा सकता है कि ये तीनों अलग-अलग टाइप के कौन-कौन से equilibrium होते हैं जिसको हम samyvastha बोलते हैं। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो इस चैनल पर हम basic कवर ही करते हैं कि basic साइंस जो होती है, basic टॉपिक जो होते हैं, basic कंसेप्ट जो होते हैं, वही यहाँ पर कवर किया जा रहे हैं। तो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आज की वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।